हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel math with Manoj. जैसा कि हम सभी को पता है कि cgl mains 2020 के लिए अब सिर्फ दो दिन बाकी हैं भाई, और कुछ बातें हैं जिन बातों का आप लोगों को ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है भाई, नहीं तो आपकी जो मेहनत की है उस पर पानी फिर सकता है भाई। तो पहली बात तो ये है कि आप लोग अब कोई मॉक टेस्ट ना लगाएं भाई। कुछ बच्चों को होता है कि अब मॉक टेस्ट लगाने लग जाते हैं भाई, एक दो दिन बाकी हैं, उससे दिक्कत क्या होगी भाई, अगर आपने कोई मॉक टेस्ट लगाया और गलती से उस मॉक टेस्ट में आप लोगों के नंबर कम बन गए तो उससे क्या होगा कि आपका कॉन्फिडेंस टूट जाएगा भाई। और एग्ज़ाम के अंदर कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा मायने रखता है भाई। आप एक अच्छी सोच के साथ बैठेंगे कि मेरी अच्छी तैयारी है तो आप एक अच्छा अटैम्प्ट कर पाएंगे भाई, अच्छे क्वेश्चन कर पाएंगे। और अगर पहले से आपका कॉन्फिडेंस वीक है तो आप लोगों के लिए ये नुकसानदायक हो सकता है। तो पहली बात तो ये है कि आप लोगों को अब कोई मॉक टेस्ट नहीं लगाना है। तो अब आप लोग क्या कर सकते हैं कि कुछ चैप्टर हैं जैसे कि अलजेब्रा है, मेंसुरेशन है, ट्रिग्नोमेट्री है, इनमें काफ़ी ज़्यादा कंसेप्ट और काफ़ी ज़्यादा फार्मूलाज होते हैं भाई। अलजेब्रा में बहुत सारी आइडेंटिटी हैं जिन पे रिसेंटली क्वेश्चन बने हैं भाई, cgl 2020 के प्री में भी बने हैं, पीछे 2019 के जो मेंस हुए थे उनमें बने हैं, तो उनको रिवाइज़ कर लें भाई। हर एक फार्मूला जो है आप लोगों को टिप्स पे होना चाहिए, क्योंकि अगर अब आप लोग रिवाइज़ कर लेंगे भाई तो वहाँ पे एग्ज़ाम में जाकर आपको कन्फ्यूज़न नहीं होगा अभी। और यदि आप लोगों ने बहुत पहले फार्मूलाज को पढ़ा था तो एग्ज़ाम प्रेशर के कारण वहाँ पे आप लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ प्लस आता है या माइनस आता है। तो एक बार सभी फार्मूला को रिवाइज़ कर लें भी, क्योंकि बिना फार्मूले तो आप फिर क्वेश्चन को कर ही नहीं पाएंगे ना। बेशक आसान क्वेश्चन आ गया भाई, मेंसुरेशन से कोई आसान क्वेश्चन आ गया, लेकिन आपको फार्मूला ही नहीं पता तो आप कैसे करेंगे। तो आप लोग सभी फार्मूला को याद कर लें भाई, एक बार रिवाइज ज़रूर कर लें सभी को एग्जाम से पहले, चाहे वो ट्रिग्नोमेट्री हो, अलजेब्रा हो, मेंसुरेशन हो, एरिया वॉल्यूम से जो भी क्वेश्चन बनते हैं, और ज्योमेट्री की बहुत सारी थ्योरम है उनको भी रिवाइज करें भी एक बार, इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी एग्ज़ाम के अंदर। और दूसरी बात यह है कि एग्ज़ाम जब आप लोग अटैम्प्ट करने बैठेंगे तो वहाँ पे इस बात का ज़रूर ध्यान रखना भी, कुछ बच्चे क्या होते हैं कि वन गो में जाते हैं भी तो सीरियल वाइज अटैम्प्ट करना शुरू कर देते हैं, पहला किया फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ऐसे सौ तक जाना चाहते हैं कि शुरू से लास्ट तक एक बार में ही कर देंगे। तो ये बहुत भारी गलती हो सकती है अभी आप लोगों के लिए, तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। जो हार्ड क्वेश्चन है जिनको पढ़ने से आपको लगता है कि ये टाइम ले सकते हैं, टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन है, तो उनको फर्स्ट टाइम में मत करें भी। और जो क्वेश्चन आप लोगों ने पहले अटैम्प्ट नहीं करा कि कोई नया क्वेश्चन आता है जो पढ़ने लगता है कि ये मैंने पहले कभी नहीं किया, तो उसको तो पहले बार में बिल्कुल मत करें। और जो हार्ड और टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन है उनको भी ना करें, उनको लास्ट के लिए छोड़ दें भी।
अगर आप लोगों ने ये मान लो कि सत्तर क्वेश्चन भी पहले अटैम्प्ट में कर लिए तो तीस क्वेश्चन बचे, तो तीस हार्ड में से आप लोग बाद में टाइम बचेगा उसमें से आप चाहे तीसों भी कर देना भाई, अगर टाइम ज़्यादा बचता है कम बचता है तो पंद्रह बीस भी कर दोगे तो आप अस्सी पचासी नब्बे तक अटैम्प्ट कर दोगे तो ये तो बहुत अच्छा स्कोर हो जाता है भाई एक मॉडरेट लेवल के एग्ज़ाम के अंदर। और इस बार एग्ज़ाम थोड़ा पीछे वाली साल से थोड़ा अच्छा आ सकता है भाई, क्योंकि पीछे उन्होंने दो से तीन सेट बनाने पड़ते थे भाई, इस बार एक ही सेट बनाया तो अच्छा ही बनाया होगा, यही मान के चलेंगे भाई हम। तो आप लोग इस बात का टाइम मैनेजमेंट का ज़रूर ध्यान रखें भाई, जो भी हार्ड क्वेश्चन है उनको बाद के लिए छोड़ दें। ये भी होता है SSC के अंदर भाई, कुछ क्वेश्चन गलत आ जाते हैं भाई, रॉन्ग स्टेटमेंट के साथ आ जाते हैं या ऑप्शन रॉन्ग हो जाते हैं कि उनका आंसर निकालना पॉसिबल ही नहीं है। तो अगर आप लोग वही जिद्दीपन अपनाएंगे भाई कि मेरे को तो फर्स्ट अटैम्प्ट में सारे करने हैं, छोड़ना नहीं है कोई भी, तो आप उस गलत क्वेश्चन में अगर फंस गए ना तो चार से पाँच मिनट आप उस पर वेस्ट कर दोगे भाई, और जो पीछे आसान क्वेश्चन है वो फिर आप लोगों के रह जाएंगे। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखना भी, गलत क्वेश्चन भी आते हैं तो जो कम से कम एक क्वेश्चन है एक बार पढ़ें भाई, अच्छे से पढ़ें ताकि सारी स्टेटमेंट आपको अच्छे से ध्यान आ जाए भाई, समझा जाए कि क्या पूछा है, क्या दे रखा है और कैसे निकालना है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप फिर भी करते हैं तो दो बार से ज़्यादा किसी क्वेश्चन को नहीं पढ़ना। अभी दो बार में जो क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो ये तो साइकोलॉजी है कि वो तीसरी बार में भी नहीं आएगा। तो दो बार से ज़्यादा किसी क्वेश्चन को पढ़ना नहीं है भाई, उसके बाद उस क्वेश्चन को छोड़ दें तो ज़्यादा बेटर रहेगा आप लोगों के लिए। सेम स्ट्रेटजी इंग्लिश में भी आप लोगों को करनी है अभी, वहाँ पे भी आप लोगों के पास टू हंड्रेड क्वेश्चन होंगे और टू आवर्स होंगे उनको करने के लिए। तो उनमें क्या करें आप लोग, जो कॉम्प्रिहेंसिव पार्ट है भाई, पैसेज है, और जो पैराजम्बल्स आते हैं वो काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग है, तो उनको बाद के लिए छोड़ लें। बाकी आप लोग क्लोज टेस्ट आप पे डिपेंड करता है, अगर आप वन गो में साथ साथ कर सकते हैं फ्लो फ्लो में तो कर दें, और लगता है ये टाइम कंज्यूम करेंगे तो उसको भी बाद के लिए छोड़ लें। और जो इन तीनों चीज़ों से अलावा जो बचता है उसको आप एक घंटे के अंदर कवर कर लें, उन तीन चीज़ों के लिए बाद में एक घंटा बचा लें भाई। उसके बाद क्या होगा कि आप लोगों के दिमाग में ज़्यादा प्रेशर नहीं होगा अभी टाइम का, क्योंकि एक घंटा बाकी है और सिर्फ तीन ही पोर्शन है, तो आप लोग उनको आराम से कर सकेंगे, दिमाग लगा के करें भाई। और उम्मीद है आप लोगों ने अच्छी तैयारी कर रखी है अभी और अच्छा स्कोर वहाँ पे करेंगे, तो आप लोगों को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट. सिर्फ ध्यान रखें अभी अब और कोई मॉक नहीं लगाना है, जो चीज़ें आप लोगों को थोड़ा लगता है कि रिवाइज़ करनी चाहिए उनको रिवाइज़ कर लें। अब सिर्फ इतना ही काफ़ी है, दो दिन बाकी हैं और टाइम से अपने एग्ज़ाम सेंटर पर पहुँचें भाई, क्योंकि उसमें भी क्या होता है कि अगर आप बिल्कुल टाइम पे पूरा पूरा टाइम पर पहुँचे और मान लिया कि आपकी एंट्री भी हो गई, फिर भी आपको एग्ज़ाम में क्या रहेगा कि थोड़ा ये रहेगा ओह आज तो बाल बाल बच गए, तो दिमाग पे उसका भी असर पड़ेगा। अभी जब आप अटैम्प्ट करेंगे तो उसमें भी आप लोगों का ध्यान कन्वर्ट होता रहेगा दूसरी साइड की, आज तो बाल बाल बच गए, तो नेगेटिव इफेक्ट ही डालेगा वो भी। तो टाइम से पहुँचे और आप सभी को ऑल द बेस्ट.